अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम unit थ्री में से circular motion के साथ डील करेंगे। तो पहला एस्पेक्ट जो circular motion का हम पढ़ने जा रहे हैं वो है angular displacement. So what is angular displacement? कोई भी बॉडी जो circular motion में मूव कर रही हो तो वो बॉडी सेंटर ऑफ सर्कल में जो एंगल बनाती है उस एंगल को हम नाम देते हैं angular displacement का। यानी कि ये एक बॉडी थी, सर्कल में मूव कर रही है, तो सेंटर ऑफ सर्कल पे ये बॉडी जो एंगल बना रही है, एंगल थीटा, ये एक बॉडी है। इनिशियली बॉडी इस पॉइंट पे थी, then move करके इस पॉइंट पे चलेगी। तो इस दौरान इसने जो एंगल यहाँ पे बनाया सेंटर ऑफ सर्कल पे, this angle theta is known as angular displacement. इसको थीटा से डिनोट करते हैं और ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। सो, यहाँ पे एक बेसिक कंसेप्ट याद रखना है कि हर वो क्वांटिटी जो लीनियर मोशन में स्केलर थी वो एंगुलर मोशन में भी स्केलर होगी, और जो क्वांटिटी लीनियर मोशन में वेक्टर थी वो एंगुलर मोशन में भी वेक्टर होगी। जैसे एक्सेलरेशन था, एक्सेलरेशन लीनियर मोशन में वेक्टर था, इसलिए एक्सेलरेशन एंगुलर मोशन में भी वेक्टर होगा, ठीक है। लेकिन लीनियर मोशन का एक्सेलरेशन उसको हम ए से डिनोट करते थे, ए से, लेकिन एंगुलर मोशन का एक्सेलरेशन जो है इसको डिनोट किया जाता है अल्फ़ा से, लेकिन दोनों एक्सेलरेशन जो हैं वो वेक्टर हैं। इसी तरह velocity जो थी लीनियर मोशन में वेक्टर थी, इसी तरह एंगुलर मोशन में भी velocity वेक्टर होगी। Displacement जो थी वो भी लीनियर मोशन में वेक्टर थी, इसलिए एंगुलर मोशन में वो भी वेक्टर होगी। नेक्स्ट हम यूनिट्स देख लेते हैं कि angular displacement के कौन कौन से यूनिट हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो यूनिट इसका यूज़ किया जाता है that is degree. तो डिग्री को हम किस तरह डिफाइन करते हैं कि जो सर्कल है जिसमें बॉडी मूव कर रहा है उस सर्कल का जो सरकमफ्रेंस है, यानी कि जो बाउंड्री है उसकी, उसको 360 इक्वल आर्क्स में डिवाइड कर दिया जाए। 360 इक्वल आर्क्स में, यानी कि 360 कोसें लगा दी जाएं, बराबर कोसें, तो हर वो कोस जो सेंटर ऑफ सर्कल पे जो एंगल बनाएगी वो एंगल वन डिग्री होगा, जो एक कोस सेंटर ऑफ सर्कल पे बना रही होगी, that is degree. And radian क्या है कि एक ऐसी कोस सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल पे एक ऐसी कोस जिस कोस का जो एरिया कह लें वो रेडियस ऑफ सर्कल के बराबर हो, यानी कि कोस की length arc length radius of circle के बराबर हो, तो वो कोस जो सेंटर पे एंगल बनाएगी वो एंगल एक रेडियन होगा। यानी कि ऐसी कोस जिसका जिसकी लेंथ रेडियस के बराबर है उस कोस की वजह से बनने वाला एंगल जो है वो रेडियन है। एंड रेवोल्यूशन क्या है कि सर्कल का एक कंप्लीट सर्कल की बाउंड्री का कंप्लीट चक्कर लगाया जाए, Whole round of circle boundary, इसको हम नाम लेते हैं एक रेवोल्यूशन का। तो एसआई यूनिट क्या है इसका? एसआई यूनिट angular displacement का रेडियन है और इनका रिलेशन क्या है? One revolution is equal to two pi radian और थ्री सिक्सटी डिग्री। तो two pi radian is equal to three sixty degree, तो पाई रेडियन किसके बराबर होगा? टू कट जाएगा इसके साथ, तो pi radian is equal to one eighty degree, जबकि पाई बराबर है थ्री पॉइंट वन फोर के। Two pi radian is equal to three sixty degree, तो पाई, वन रेडियन किसके बराबर होगा? वन रेडियन की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए टू पाई इधर मल्टीप्लाई हो रहा था रेडियन के साथ, दूसरी साइड पे टू पाई जो है वो डिवाइड हो गया, तो इनको काट के one eighty by pi and pi की वैल्यू पुट करें three point one four, then it is equal to fifty seven point three degree, ठीक है। One radian is equal to fifty seven point three degree. Again अब हम कैलकुलेट करते हैं कि वन डिग्री किसके बराबर आता है, तो two pi radian is equal to three sixty degree, तो यहाँ पे थ्री सिक्सटी को दूसरी साइड पे अगर हम डिवाइड कर दें, it will give us the value of one degree. So जब इसको इस साइड पे डिवाइड कर दिया तो टू पाई की जगह पाई की value three point one four put की, तो zero point zero one seven four radian. One degree is equal to zero point zero one seven four radian. Next हम एम सी क्यूज देख लेते हैं कि if theta is equal to two revolution and R is equal to two metre then find S. अब यहाँ पे हम फार्मूला पढ़ चुके हैं कि बुक में हम फार्मूला ये डिराइव भी हमने किया था कि S is equal to R theta, S is equal to R theta and R की वैल्यू हमें दी हुई है, थीटा की वैल्यू भी हमें दी हुई है। अब यहाँ पे बच्चे क्या करेंगे, two multiply two is equal to four, तो करेक्ट आंसर अल्फ़ा लगा दिया, लेकिन अल्फ़ा आंसर करेक्ट नहीं है, अल्फ़ा आंसर रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि ये फार्मूला सिर्फ उस वक्त एप्लीकेबल है जब जो थीटा है इसको रेडियन में लिया जाए। अब इधर थीटा जो है <clears throat> रेवोल्यूशन में दिया गया, इस रेवोल्यूशन में थीटा को हम रेडियन में कन्वर्ट करते हैं। Theta is equal to two revolution, revolution की जगह two pi radian, so theta comes equal to four pi radian. So four pi radian हमने वैल्यू पुट की थीटा की, तो हमारा आंसर आ गया एट पाई, पाई की वैल्यू पुट की then twenty five. So correct answer is delta. Direction of angular displacement, angular displacement की डायरेक्शन निकालने के लिए हम राइट हैंड रूल इस्तेमाल करते हैं कि राइट हैंड रूल के मुताबिक आप अपनी फिंगर्स को डायरेक्शन ऑफ रोटेशन में कर्ल कर लें, यानी कि अगर रोटेशन इस डायरेक्शन में हो रही है तो इस डायरेक्शन में फिंगर्स को कर्ल करना है, मोड़ लेना है और थंब को इरेक्ट रखना है, तो थंब जो है वो डायरेक्शन देगा हमें angular displacement की।
अब अगर मोशन हो एंटी क्लॉकवाइज, जैसे ये मोशन है, this motion is anti clockwise direction. तो अगर मोशन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो तो राइट हैंड रूल के मुताबिक angular displacement आएगी अपवर्ड, इन अपवर्ड डायरेक्शन। और अगर मोशन क्लॉकवाइज हो, जैसे ये मोशन है, this motion is in clockwise direction, तो इस केस में angular displacement जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आएगी, theta will be in downward direction. लेकिन angular displacement जो है always along axis of rotation होगी, always along axis of rotation. कोई भी vector, any vector in angular motion is directed along axis of rotation, ठीक है, चाहे उसकी डायरेक्शन अपवर्ड है चाहे डाउनवर्ड है, लेकिन वो एक्सिस ऑफ रोटेशन के अलोंग ही होगी। What is angular velocity? जिस तरह लीनियर मोशन में हमने पढ़ा था कि rate of change of displacement is called linear velocity, इसी तरह rate of change of angular displacement is termed as angular velocity. Angular velocity को डिनोट करते हैं हम ओमेगा से, and omega is equal to theta by T और angular displacement by T. It is a vector quantity, ठीक है, it is directed along axis of rotation. अब यूनिट्स क्या हैं? टी टाइम का यूनिट जो है वो सेकंड है, एसआई यूनिट। इस तरह थीटा का angular displacement का SI unit radian, so SI unit angular displacement का रेडियन पर सेकंड। अदर यूनिट इसके कौन से हैं? रेवोल्यूशन पर मिनट हो सकता है, रेवोल्यूशन पर आवर हो सकता है, रेवोल्यूशन पर सेकंड भी हो सकता है। तो ओमेगा एवरेज और इसको इस तरह इस सिंबल से भी डिनोट करते हैं। तो it is equal to total angular displacement divided by total time, and angular angular velocity at any instant is equal to limit delta t approaches to zero delta omega by delta t. यहाँ पे एक एमसीक्यू देख लेते हैं कि angular velocity of second hand of watch is 5 radian per second, then angular velocity of minute hand of watch is. इस एमसीक्यू को हमने किस तरह डील करना है? Angular velocity सेकंड हैंड की is equal होती है थीटा बाई टी, थीटा कितना होता है? 2 पाई रेडियन। एक वॉच देखें, अगर हम एक वॉच है तो ये फ़र्ज़ कर लें उसकी सेकंड हैंड है, तो ये जो सेकंड हैंड है वॉच की, ये अपने एक कंप्लीट चक्कर में कितना फासला तय करती है? सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल के बराबर तय करती है, that is 2 pi radian. One complete चक्कर लगाने में ये 2 पाई रेडियन फासला तय करती है, इसलिए इसकी displacement जो है वो 2 पाई रेडियन है। और कितने टाइम में ये फासला तय करती है? 60 सेकंड में। जो सेकंड, सेकंड हैंड है वो एक मिनट के अंदर यानी 60 सेकंड के अंदर पूरा चक्कर लगाती है, इसलिए इसकी हम ओमेगा angular velocity निकाल लेते हैं, 2 pi radian divided by 60 second is equal to pi by 30 radian per second. This is for second hand. अब मिनट हैंड की बात करें, ओमेगा मिनट, तो ये फ़र्ज़ कर लें मिनट हैंड है इसकी, अब मिनट हैंड जो है फासला वो भी तय कितना करते हैं, टू पाई रेडियन, यानी कि सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल के बराबर फासला तय करना है उसने। लेकिन टाइम पीरियड वो कितना लेती है, एक घंटा, यानी कि सिक्सटी मिनट वो लेती है मिनट हैंड। तो सिक्सटी मिनट कितने सेकंड के बराबर है, सिक्सटी मल्टीप्लाई सिक्सटी कर दें तो यहाँ पे टू जो है सिक्सटी से काट गया, it comes to pi radian divided by thirty multiply sixty था तो बटे में उस सिक्सटी को हमने अलग कर लिया वन बाई सिक्सटी। तो ये फैक्टर हम देखें, this factor is angular velocity of second hand, ठीक है, और मैं पाई रेडियन बाय थर्टी ये angular velocity है सेकंड हैंड की, तो इसकी जगह हम सेकंड हैंड पुट कर देते हैं। तो ओमेगा मिनट हैंड या मिनट हैंड की angular velocity is equal है सेकंड हैंड की angular velocity divided by sixty के। तो इनका सिंपल रिलेशन ये है कि ओमेगा सेकंड के सेकंड हैंड की angular velocity is equal to minute hand की angular velocity multiply by sixty. तो एमसीक्यू का आंसर किस तरह हम करेंगे, एमसीक्यू में उन्होंने सेकंड हैंड की velocity दी हुई है और मिनट हैंड की velocity पूछी हुई है। तो यहाँ पे सेकंड, सेकंड की velocity उन्होंने हमें दी हुई है, ठीक है, मिनट हैंड की पूछी हुई है। तो मिनट हैंड की निकालने के लिए सिक्सटी को इधर डिवाइड कर दिया, इनके सेकंड हैंड की velocity को सिक्सटी से डिवाइड कर दिया, तो हमारे पास मिनट हैंड की velocity आ जाएगी zero point zero eight three radian per second. तो ये फार्मूला हमें क्या बताता है कि जो सेकंड हैंड है वो मिनट हैंड से सिक्सटी टाइम्स फास्टर है, यानी कि मिनट हैंड जो है वो सिक्सटी टाइम्स स्लोवर चल रहा है। यही तो रीज़न है, सिंपली बता सकते हैं कि जो सेकंड हैंड है वो एक मिनट में चक्कर मुकम्मल कर रही है, जबकि मिनट हैंड जो है वो साठ मिनट में चक्कर मुकम्मल कर रही है। इसी तरह एक और एम सी क्यूज़ है कि ओमेगा आर, यानी कि आर हैंड की जो angular velocity है वो है ten radian, then omega minute is. अब इनका रिलेशन क्या है, ये वॉच फ़र्ज़ कर लेते हैं हम और ये इसकी होगी मिनट हैंड कह लें, ये इसकी आर हैंड कह लें। अब ओमेगा आर किस तरह निकालेंगे, फासला ओमेगा आर ने भी उतना ही तय करना है, टू पाई रेडियन यानी कि is equal to circumference of circle. और टाइम ये कितना लेती है, ओमेगा आर एक चक्कर मुकम्मल करने के लिए बारह घंटे लेती है। यहाँ पे स्टूडेंट मिस्टेक क्या करते हैं, वो इधर चौबीस घंटे लिख देते हैं, तो इसमें मिस्टेक ये नहीं करनी, चौबीस घंटे नहीं लिखना, बल्कि इसके बारह घंटे लगते हैं। तो बारह घंटे ट्वेल्व मल्टीप्लाई सिक्सटी मिनट के लिए, देन सिक्सटी फॉर सेकेंड। तो इसमें से बारह को हम अलग कर लेते हैं बटे में से, और two pi radian over sixty multiply sixty, ठीक है। इस फैक्टर को, ये फैक्टर हम पूरा देखें तो ये फैक्टर जो था ये मिनट हैंड की velocity थी, angular velocity, ठीक है। This factor is angular velocity of minute hand, यानी कि ये मिनट हैंड का फासला और ये उसके एक घंटा लगता है, इसलिए सिक्सटी मल्टीप्लाई सिक्सटी। तो ट्वेल्व को हमने आइसोलेट कर लिया, तो इसी जगह हम मिनट हैंड की velocity angular velocity पुट कर लेते हैं। तो ओमेगा आर यानी कि आर हैंड की angular velocity is equal to minute hand की angular velocity divided by twelve. तो ट्वेल्व उस साइड पर मल्टीप्लाई कर दें तो ओमेगा मिनट हैंड की आ जाती है ओमेगा आर मल्टीप्लाई ट्वेल्व। तो एम सी क्यूज़ में उन्होंने ओमेगा आर दी हुई है, ओमेगा मिनट पूछी है, तो ओमेगा आर टेन को मैं ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दिया तो ओमेगा मिनट आ जाएगी one twenty radian per second. Formulas ये शॉर्टकट आपने याद करने हैं, ये आपको एम सी क्यू सॉल्व करने में हेल्प करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हम देखते हैं कि जो लीनियर velocity होती है और angular velocity उसका क्या रिलेशन है। तो v is equal to omega cross r, this is cross product, और क्रॉस प्रोडक्ट में जो नया वेक्टर होता है वो इनिशियल टू वेक्टर्स के परपेंडिकुलर होता है, यानी कि यहाँ पे जो v है, v वो परपेंडिकुलर है r के, और v जो है वो परपेंडिकुलर है ओमेगा के, ठीक है। तो v जो है ये डायरेक्टेड है अलोंग टेंजेंट, यानी सर्कल है, इसके ऊपर कोई भी टेंजेंट बना दे उसके अलोंग जो है ये velocity होगी, इसको टेंजेंशियल velocity भी कहते हैं। और r जो है ये डायरेक्टेड है सेंटर ऑफ सर्कल से टू सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, ठीक है। अब r की डायरेक्शन ये है, v की डायरेक्शन ये है, तो इन दोनों के दरमियान एंगल कितना बनता है, 90 degree. Here is angle of 90 degree. इसी तरह ओमेगा की बात करें, ओमेगा जो है it is along axis of rotation. Axis of rotation जो है ये प्लेन ऑफ सर्कल के परपेंडिकुलर है। थ्री डी में ये बेटर शो होता है, ये प्लेन ऑफ सर्कल के परपेंडिकुलर होता है, जबकि ये जो है velocity जो है ये लॉन्ग टेंजेंट है, लेकिन ये प्लेन ऑफ सर्कल में ही है, ठीक है। इसलिए एक्सिस ऑफ रोटेशन और velocity का रिलेशन क्या है, ये भी परपेंडिकुलर है एक दूसरे के, यानी कि ओमेगा और linear velocity these are both perpendicular to each other. अब दो परपेंडिकुलर वेक्टर्स का अगर हम डॉट प्रोडक्ट करें तो डॉट, डॉट प्रोडक्ट में कॉस 90 आता है and cos 90 is equal to 0। ऐसे आर डॉट वी कर लें तो ये आ जाएगा R dot V cos R dot V cos 90 and cos 90 is equal to 0, so it whole factor comes is equal to 0। इसलिए आर डॉट वी करें तो दोनों वेक्टर जो हैं वो परपेंडिकुलर हैं, their product dot product is zero. Omega cross R कर लें, omega and R they are both perpendicular, इनका डॉट प्रोडक्ट भी ज़ीरो होगा। और ओमेगा डॉट वी कर लें तो इनका डॉट प्रोडक्ट भी ज़ीरो होगा क्योंकि ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं और कॉस 90 जो है वो ज़ीरो होता है।